हलो नमस्कार प्रिविदारति अभी इस टूडियो में हम साइंटिफी केल्गुलेटर के पीछे जो यूनिट करनमजन्स साइंटिफी कॉंश्टेंस से इसको कैसे कामें रहते हैं यह सीखेंगे आज हम यहां पर क्या करना होगा यूनिट करना होगा उसके बाद 01 से लेकर 40 तक मुझे कोई भी यहां से एक नमबर सेलेक्ट करना है जिस नमबर के लिए प्रेटिकुलर यूनिट हम कर सकते हैं तो यहां पर देखें मैं SHIFT दबाता हूं और 8 को दबाता हूं 8 पर क्या लिखा हुआ है CONV यह निए Conversion तो यहां पर मैं जैसे किस को Convert करना चाहता हूं मैं जैसे इंच को cm में Convert करना चाहता हूं, तो इसका इस्थान कौन सा है? 01, 01, प्रेस करते ही, यहां पर देखे, इंच 2 cm लिखा वा आ गया, अब मैं 10 इंच को cm में Convert करना चाहता हूं, तो मैंने यहां पर 10 इंटर किया, अब मुझे equal to प्रेस करना है, तो यहां पर देखे, यह fraction में आया है इसको मैं डीजिट में चाहता हूं तो यह देखिए डीजिट में आ गया कितना 25.4 अगें करते हैं चलिए एक वार और कोई भी नमबर लूँ मैं कोई भी यूनिट लूँ जैसे मैं मीटर को फिट में करना चाहता हूं कि इसके लिए कौन सा इस्तान है 04 यहा पर मैं 04 प्रेस करूंगा जो देखिए 2 फिट आ गया मैं यहां पर 15 मिंटर लेता हूं उसको फिट में करना है जो अब मेंण ऐपकोर अनलक्त करने के लिए.? इस哥 डिंट में करने के लिए इसके अलबा आप बाखी को देख लीजिए यहां पर scientific constants मुझे कामें लेना है तो इसके लिए क्या करना होता है shift और 8 दबाना है तो देखिए यहां पर mass of electron आगया अब equal to लगाओं को प्रेस करूंगा तो इसकी value आगये 9.1 into 10 to the power minus 31 तो इस वीडियो में हमने सीखा कि किस प्रकास scientific constants and unit का नवर्जन हम अपने calculator को scientific calculator को use करते भी कर सकते हैं अनि सारे वीडियो के लिंक में इस प्रिस्कुस फूरी वहाँ से विजिट करकर देख लें आपने इस वीडियो को देखा उसके लिए आपको तैदिल से धन्यवाद आबार सुरेंदर क्लेरी